भारत को हेग में ICJ में बड़ी सफलता मिली है। kulbhushan jadhav की फांसी रुक गई है, लेकिन बात यहीं पर खत्म नहीं होती है, क्योंकि पाकिस्तान पाकिस्तान है। वहां के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ चीन और हांगकांग की यात्रा से जब पाकिस्तान लौटे तो उनको बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ा। नवाज पहले से ही पनामा के केस में फंसे हुए हैं, जिसमें आय से ज्यादा संपत्ति, हवाला, तमाम तरह के आरोप हैं। इमरान खान जो कि पूर्व क्रिकेटर और अब नेता हैं, अब वो काफी हमलावर हो गए हैं। वो कह रहे हैं कि अप्रैल में सज्जन जिंदल ने, जो भारत के उद्योगपति हैं, स्टील उद्योगपति, उन्होंने नवाज शरीफ के साथ जो मीटिंग की थी, उसी की वजह से कुलभूषण kulbhushan jadhav पर यह फैसला आया है। उनका इमरान के कहने का यह मतलब है कि नवाज भारत के सामने घुटने टेक रहे हैं। नवाज पर यह आरोप तभी से लग रहा है जब वो Narendra Modi के शपथ ग्रहण में 2014 में इंडिया आए हुए थे। नवाज इन मुश्किलों का सामना करने के लिए एक बड़ी चाल चल सकते हैं, जो कि हर देश में होता है। तुरंत ही किसी को फांसी दे दो जिस पर कि आरोप लगा हो, जो कि देश के खिलाफ काम कर रहा हो। kulbhushan jadhav इस बात के लिए उनका मोहरा बन सकते हैं। पाकिस्तान ऐसा पहले भी कर चुका है। ऐसे पंद्रह ऐसे मामले हमारी जानकारी में, ऐसे तो बहुत सारे कैदी हैं जो कि भारत के निवासी हैं, पाकिस्तान में कैद कर लिए गए हैं, लेकिन पंद्रह ऐसे मामले हैं जिनमें पाकिस्तान ने काफी इधर उधर करते हुए कई तरह के फैसले दिए, किसी में छोड़ दिया, किसी में फांसी दे दी। इन सारे मामलों पर हम बात करेंगे विशाल से। विशाल, ये पंद्रह लोग कौन थे और उनके साथ क्या हुआ था?
पाकिस्तान, जैसे कि पहले भी वहाँ पे कुछ जासूस भी रहे हैं, कुछ लोगों को वहाँ पे गलत तरीके से भी पकड़ा गया, उनकी कोई गलती नहीं थी लेकिन उनको पकड़ लिया गया। तो ऐसे पंद्रह नाम हैं हमारे पास। पहला नाम है कश्मीर सिंह का, इनको 1973 में गिरफ्तार किया गया था। ये 35 साल पाकिस्तान की जेल में रहे और 2008 में भारत वापस आ गए थे।
मेरे ख्याल से कश्मीर सिंह वही हैं जो शायद इन्होंने दाढ़ी बढ़ा ली थी इस्लामिक अंदाज में और आए थे वहां से।
दूसरा नाम रविंद्र कौशिक का है। इनको पहले मौत की सजा सुनाई गई, उसके बाद वो सजा उम्र कैद में बदल दी गई। लेकिन ये भारत वापस नहीं आ सके क्योंकि 2001 में टीबी की वजह से पाकिस्तान की जेल में ही इनकी मौत हो गई थी।
मतलब वहां पे इनका इलाज भी नहीं कराया गया जेल में, और क्या किया था एग्जैक्टली ये पता नहीं चला। पता ये चला कि टीबी से इनकी मौत हो गई।
देखिए, पाकिस्तान की जेल में अगर कोई भारतीय कैदी है और उसके साथ इस तरह की कोई चीज होती है तो वो जाहिर सी बात है कोई बहुत बड़ी बात नहीं है पाकिस्तान के नजरिए से, वो इलाज वगैरह जो भी चीजें हैं। सरबजीत सिंह का जो मामला है, उन्नीस सौ इक्यानवे में इनको मौत की सजा सुनाई गई थी और 2013 में इनकी मौत हो गई थी। सरबजीत अब तक का सबसे बड़ा मामला जिनको भारत लाने की बहुत ज्यादा कोशिश हुई। आखिरी
इसमें विशाल ये भी हुआ था कि उन्नीस सौ नवासी नब्बे में जब इनको पकड़ा गया था तो इन पे जिस केस का आरोप लगाया गया, मई में जो ब्लास्ट हुआ था, कुछ हुआ था, उसका आरोप लगाया गया, एफआईआर में मनदीप सिंह का नाम आया था और बाद में मतलब ये लोग ये साबित करने में लगे रहे कि सरबजीत ही मनदीप सिंह है।
सरबजीत वाला इकलौता मामला है जिसमें पाकिस्तान ने खुलकर पूरी छीछालेदर की है। मतलब उसमें उसने हर बार तथ्यों को तोड़ा मरोड़ा और वो हर बार दिखा भी कि आपने यहाँ पे नाम बदल दिया, रिहाई के टाइम पे नाम बदल दिया, उसकी जगह किसी और को रिहा कर दिया, उसको जेल में मार दिया गया। सरबजीत पर फिल्म बनी।
हाँ, ये भी हुआ था सरबजीत की मौत से पहले कि ये छूट रहे हैं और एक कैदी आ रहा है।
2012, 2012 में जब इनकी रिहाई को लेकर बहुत ज्यादा कोशिश की जा रही थी और लगभग ये तय हो गया था कि सरबजीत वापस ले आए जाएंगे, उनकी बहन जो दलवीर कौर थी उन्होंने वो बहुत ज्यादा आक्रामक तरीके से अपने भाई को बचाने की सरकार से गुहार लगा रही थी और लग रहा था एक मोमेंटम बना था उस समय कि सरबजीत वापस आ जाएंगे पाकिस्तान। लेकिन जाहिर सी बात है कि वहां पे सेना सरकार पर हावी रहती है, सेंटिमेंट्स वहां भी बहुत ज्यादा हावी थे कि सर, कुछ भी हो जाए सर।
यही मामला अभी भी हो रहा है। पाकिस्तान की आर्मी के चीफ कह रहे हैं कि सारा काम जब हमने किया है, हमने इसको kulbhushan jadhav को पकड़ा है, हम फैसला ले रहे हैं, तो नवाज शरीफ और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस कौन होते हैं इस मामले में दखल देने वाले। अगला नाम किसका है?
एक और नाम है राम प्रकाश का। ये 10 साल पाकिस्तान की जेल में रहे और 2008 में भारत वापस आ गए थे।
ये वापस आ गए थे, इनको कोई समस्या नहीं हुई थी दस साल जेल के अलावा।
ओम प्रकाश 10 साल जेल रहे थे। ओम प्रकाश इनको गिरफ्तार किया गया था, लेकिन इनके बारे में कोई जानकारी नहीं है। आ,
आ, इनका फॉलोअप भी उस कदर नहीं हुआ है, पता नहीं चल पाया कि अभी ये किस कंडीशन में है।
जाहिर सी बात है कि हर किसी को उतना फॉलो नहीं किया जाता है या हर कोई उतना सरबजीत जैसा मोमेंटम नहीं बिल्ड हो पाता है हर किसी के मामले में। ऐसा ही ओम प्रकाश के साथ हुआ। इनकी ये गिरफ्तार किए गए, इनका वहाँ पे क्या हुआ, उनके साथ कानूनी कार्रवाई क्या हुई, रिहा होंगे कि नहीं होंगे, इस तरह की कोई जानकारी नहीं है। छठा नाम है विनोद सुहाने का। ये उन विनोद साहनी ये 1977 में गिरफ्तार किए गए थे, 11 साल पाकिस्तान की जेल में रहे और फिर भारत वापस आ गए।
विनोद साहनी, ये तब की बात है जब कश्मीर में आतंकवाद अपने चरम पर था, उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में, उस समय रिहा हो गए थे।
हाँ, उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी के आसपास की बात है।
तो शायद ये भारत की बड़ी डिप्लोमेटिक जीत होगी उस वक्त रिहा करवा ले।
उस वक्त अगर हाँ पाकिस्तान से अपना एक आदमी वापस ला रहे हैं। सातवां नाम है सुरभ सिंह। ये 1974 में गिरफ्तार हुए थे, 14 साल तक पाकिस्तान की जेल में रहे और 1988 में भारत वापस आए। यानी कि विनोद और सुरभ का ये दोनों का भारत वापस आने का साल एक ही है, दोनों 1988 में वापस आए थे। और आठवां नाम है बलबीर सिंह। ये भी 1974 में गिरफ्तार किए गए थे, 12 साल वहां रहे और 1986 में भारत वापस आने में कामयाब रहे थे। नवा नाम है देवूत का। ये 1990 में गिरफ्तार हुए थे, पाकिस्तान ने गिरफ्तार किया था और 2006 में ये भारत वापसी करने में सफल रहे थे। दसवां नाम सुनील का। इनके साथ भी ओम प्रकाश जैसा मामला है। 2011 में इनको गिरफ्तार तो किया गया, लेकिन उनके उसके बाद इनके साथ क्या हुआ इसकी कोई जानकारी नहीं है।
ग्यारहवां नाम दानियाल, उन्नीस सौ तिरानवे में गिरफ्तार किए और उन्नीस सौ सत्तानवे में चार साल।
दानियाल नाम से याद आया, याद आया सैफ अली खान की एक फिल्म में फैंटम में शायद वो भी दानियाल ही इन्होंने अपना नाम रखा।
अच्छा, मैं माफ़ी चाहूँगा, मतलब मैंने वो फिल्म देखी नहीं है, मैं देखना चाहता था लेकिन मैंने नहीं देखी। बारहवां नाम है सतपाल का। इन्होंने उन्नीस सौ निन्यानवे में इनको अरेस्ट किया गया था और सतपाल की जेल में ही मौत हो गई थी। तेरहवां नाम है शेख शमीम का। इनको उन्नीस सौ निन्यानवे में फांसी दे दी गई थी, जबकि उससे 10 साल तक, उससे पहले 10 साल तक ये पाकिस्तान की जेल में थे। चौदहवां नाम सुरिंदर पाल। इनको कारगिल में उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल वॉर में भेजा गया था। वहाँ से उसके बाद ये युद्ध कैदी बने और अगले साल टॉर्चर की वजह से पाकिस्तान में इनकी मौत हो गई थी। एक साल के दौरान इनको इतना ज़्यादा टॉर्चर किया गया था कि जिंदा भी नहीं बच पाए। पंद्रहवां नाम है गुरबख्श राम का। इनको उन्नीस सौ अट्ठासी में पाकिस्तान भेजा गया था। ये ढाई साल वहाँ पर जेल, ढाई साल जब तक कानूनी कार्रवाई चली, उसका कोई हिसाब नहीं है। जब सजा हुई तो इनको चौदह साल की सजा सुनाई गई जेल की। हालांकि चौदह साल की सजा के बाद ये दो हज़ार छह में रिहा।
गुरबख्श राम जब छूट के आए थे तो इन्होंने क्लेम किया था कि मैं जासूस हूं, इन्होंने कहा था ऐसा। और इन्होंने सरबजीत के मामले में भी कहा था कि भारत सरकार ठीक से फॉलो नहीं कर रही है। इन्होंने कई बातें बताई थी और इन्होंने शायद एक किताब भी लिखी थी अपने अनुभवों के आधार पर। हाँ, अपने जेल के अनुभवों के आधार पर। पंद्रहवां नाम।
आखिरी नाम इसमें सुरजीत सिंह का है। ये नाम सबसे जरूरी इसलिए है क्योंकि ये वही शख्स हैं जिनको सरबजीत की जगह पर रिहा किया गया था। जिस समय सरबजीत को रिहा की रिहाई की बात चल रही थी तो उस समय पाकिस्तान ने उसकी फाइल आइल भी आगे बढ़ा दी थी, उसमें सरबजीत का नाम था। लेकिन उसके बाद पाकिस्तान ने कहा कि ये नाम गलती से लिखा गया है, हम सरबजीत को नहीं सुरजीत सिंह को रिहा कर रहे हैं। सुरजीत सिंह पिछले तीस साल से पाकिस्तान की जेल में थे। जब रिहा होकर आए तब जो तब जब वो पंजाब आए थे तब उनकी शारीरिक स्थिति देख के ऐसा नहीं लग रहा था कि उनको बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया गया है आखिरी वक्त में। बाकी पाकिस्तान की जेल में भारतीय कैदियों के साथ क्या होता है वो जाहिर सी बात है। लेकिन और हाँ, इन्होंने सुरजीत सिंह ने वापस आने के बाद ये भी कहा, ये स्वीकार किया था कि हाँ वो पाकिस्तान में भारत के जासूस के तौर पे काम कर रहे थे। और इनको जब ले आया गया, ये वापस आ गए, सरबजीत नहीं आ पाए और उसके दो या तीन महीनों के बाद ही पाकिस्तान की जेल में सरबजीत की हत्या कर दी गई।
आ, अगर जासूसों की बात करें तो एक ऐसे जासूस का नाम याद आता है जिसने अपने ही देश को क्रॉस किया था, डबल एजेंट था, ब्रिटेन के थे ये किम फिल्बी। और ऐसा माना जाता है कि जासूस ऐसा मान के चलते हैं, मतलब इंडिया के केस में तो दोनों ही बातें आ रही हैं। कुछ ऐसी बातें आती हैं कि गलती से कोई नागरिक पकड़ लिया गया, कभी-कभी ऐसा आता है कि जासूस था, जैसे गुरबख्श राम ने खुद ही कहा था। तो ये चीज़ें होती रहती हैं देशों के बीच। तो किम फिल्बी एक ऐसे एजेंट थे जिन्होंने डबल क्रॉस किया था। ये ब्रिटेन के कैम्ब्रिज फाइव कहा जाता था, उन टॉप पांच लोगों में थे, जासूस थे। एंटी रशिया ये काम करते थे, रशिया के खिलाफ सबूत जुटाते थे। ये द्वितीय विश्व युद्ध और उसके बाद की बातें हैं। लेकिन ये रूस को रोजाना सूचनाएं देते थे। इन्होंने बीबीसी को बाद में एक इंटरव्यू दिया था, उसमें कहते थे कि कह रहे थे कि मैं रोज ब्रीफ केस में सूचनाएं भर के निकलता था अपने ऑफिस से और आराम से ले जाके दे देता था, मुझे कोई तकलीफ नहीं होती थी। रूस के जो प्रेसिडेंट थे, तानाशाह भी कह सकते हैं उनको, उनको कई चीज़ें कही, कही जा सकती हैं, जोसेफ स्टालिन, उनको ये शक था कि ये ट्रिपल एजेंट हैं, ये किसी और के लिए भी जासूसी कर रहे हैं। बाद में किम फिल्बी ब्रिटेन से बाइज्जत बरी हुए, ब्रिटेन ने उनको छोड़ा। किम फिल्बी ने इस बाबत कहा था कि मैं एक बड़े ही बड़े खानदान से बिलोंग करता हूं, इसलिए मुझे छोड़ा गया है। किम फिल्बी के पिताजी भारत की सिविल सर्विस में जो आईसीएस थी, ब्रिटिश सिस्टम की बनाई हुई, उसमें ऑफिसर थे। ये बात किम फिल्बी, किम फिल्बी की थी। लेकिन kulbhushan jadhav के मामले में क्या होगा ये हमें देखना होगा। हमें यूट्यूब पर जरूर सब्सक्राइब करें और फेसबुक पर लाइक करें। इस मामले में जितनी भी चीज़ें आगे आएंगी हम उसके बारे में बात करते रहेंगे।